हेलो लर्नर्स, मैं नागेंद्र फिर से आपके सामने हाजिर हूँ और अभी तक हम बात कर रहे हैं English डेवलपमेंट, English ड्रामा का जो डेवलपमेंट है और उस पर कुछ सीरीज़ कर रहे हैं। और पिछली बार तक जो हमने बात की थी वो की थी कि स्ट्रक्चर कैसे थे और थिएटर की शुरुआत कैसे हुई, कैसे रोज़ कर्टेन और ब्लैक फ्रायर्स स्टेज में डिफरेंस थे और शेक्सपियर का ग्लोब थिएटर जो था और रोज़ थिएटर कैसे इम्पॉर्टेंट था और इसमें आग भी लगी थी शेक्सपियर के ग्लोब थिएटर में जो बाद में रिवाइव किया गया। और आज मैं एक ख़ास चीज़ लेकर आया हूँ जिसे जाने बिना हम ड्रामा को एक्चुअली नहीं जान सकते, अगर रियल में जाने तो। एलिजाबेथन जो थिएटर की कंडीशन थी और उस समय ऑडियंस का जो टेस्ट था, अगर वो नहीं जानेंगे तो शायद हम डेवलपमेंट ऑफ ड्रामा की बारीक नसों को समझ नहीं पाएंगे कि वो कहाँ तक बिखरती हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि एलिजाबेथन स्टेज कंडीशंस क्या थी। आ, हमने अभी तक तो स्ट्रक्चर की बात की थी, अब दिखाता हूँ कि एक ड्रामा जब परफॉर्म हो रहा है, जब एक्शन में है ड्रामा, तो कैसी कैसी चीज़ें स्टेज में चला करती थी और कैसे आज के ड्रामा से बिल्कुल डिफरेंट है। तो देखते हैं कि जैसे ही वहाँ परफॉर्मेंस किसी ड्रामा की होती थी स्टेज में, तो कुछ इस तरीके का माहौल होता था कि प्लेटफॉर्म में, ओपन प्लेटफॉर्म में एक्टर आते थे तो कोई पर्दा नहीं होता था, there was no curtain at all. आज तो क्या है कि एक पर्दे के पीछे तीन पर्दे भी हो सकते हैं और सीन क्रिएट किए जा सकते हैं, और एक पर्दा खींच के बंद किया तो दूसरा खोल दिया और सीन तैयार है आपका। तो वहाँ पर सबसे बड़ी बात थी कि जब हम आज के दौर पे पर्दा खोलते हैं तो हम डिस्कवर करते हैं कि एक करेक्टर वहाँ खड़ा है, एक सीन है। और वहाँ ये होता था कि वो करेक्टर एंटर करता था सबके बीच से, सबके बीच से होके आ रहा है। So he used to enter and today in drama we discover the character. तो वहाँ करेक्टर आज के ड्रामा में पहले से मौजूद होता है, वहाँ लोगों के बीच से जो है वो आता था और आते हुए दिखाई भी देता था और वहाँ खड़े होके डायलॉग बोलते हुए सब दिखाई देता था। जब उसका आना जाना, एवरीथिंग वाज ओपन, क्योंकि स्टेज कंडीशंस पर्दे वाली नहीं थी। एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि जब भी कोई चीज़ लिख, जो किताबों में या जिस स्क्रिप्ट में ड्रामा लिखा होता था उसके लिखने में भी अंतर आ गया आज और पिछले में। पहले होता था कि जो है वो बताते थे कि जो एक करेक्टर है, सपोज वो कहते हैं John of Gaunt is lying sick, ठीक है, वो सोफे में सिक बीमार बैठा हुआ है, ऐसा वहाँ पर जो है लिखेंगे और वो बताएंगे कि ऐसे जो है किताब में आपको सीधे सीधे हिंट देंगे। और आज की किताब में सीधे ये होता है कि सीन दिखाते हैं और उसमें एक ब्रैकेट में लिखा होता है जॉन ऑफ गॉन्ट, ठीक है, ऑन द स्टेज, बस। और तो लिखने में भी दूसरी तरीके के चेंजेस आ गए, वहाँ पर वो पूरा एक्शन बताते थे उसको और यहाँ पर सिर्फ एक सीन बता देते हैं।
दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट हुई कि जब भी कोई सीन बदलते थे तो सीन के लिए कार्ड तैयार होते थे। चार्ट में जैसे हम लिखते हैं ऐसे कार्ड तैयार होते थे और वो कार्ड में वो दिखाएँगे आर्डेन फॉरेस्ट लगा देंगे आपके सामने। अब आपको पता चल गया ये आर्डेन का जंगल है और यहाँ पे कुछ होना है। फिर वो सीन टू वो लगा देंगे अगला कार्ड लाके आ, सामने से जो एक पिलर पे कि ये जो है एक आ, किसी के पैलेस का सीन है। तो इस तरीके से जैसे जैसे कोई कार्ड बदलने आता रहता था, ऑडियंस को ये पता रह, लगता रहता कि अब सीन चेंज होने वाला है, तो वो काफ़ी एक्साइटेड रहते थे और उस कार्ड को पढ़ते थे और कहते थे okay now this scene is there. और अब ऐसा नहीं है, अब तो आपको पता है कि कोई भी सीन ऐसे नहीं दिखाए जाते। उस समय डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि ये दूसरा सीन है, ये दिखाया जाता था। तीसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट थी वो थी कि आप जो है जब भी ड्रामा चल रहा हो और ये सीन बदले जा रहे हो तो कुछ सिंबॉलिकल चीज़ें दिखाएँगे। मान लिया आपका एक बाथ टब है, वो रख दिया स्टेज में और उसमें एक दो पेड़ रख दिए छोटे छोटे, तो ये पीछे से रख दिया एक्टर के, तो इसका मतलब है कि ये जंगल का सीन है, ठीक है। और अगर आपको जो है पलंग किसी बेडरूम का सीन दिखाना तो एक छोटा सा जो है लकड़ी का एक प्लेटफॉर्म होता था, उसमें टायर लगे होते थे, उसको खींच के ले आते थे और बैकग्राउंड में रख देते थे। वैसे ही ड्रम बीटिंग से थंडर आता था, ये मैंने बता दिया था, और कुछ छाया का भी इस्तेमाल वो किया करते थे। तो इस तरीके से सीन्स को दिखाते थे। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि वो कॉस्ट्यूम्स में बहुत ज़्यादा खर्चा करते थे। एलिजाबेथन थिएटर में बहुत ज़्यादा खर्चा ये लोग कॉस्ट्यूम में करते थे और कॉस्ट्यूम के लिए बहुत पर्टिकुलर थे। और इन लोगों ने जो है जितने भी ड्रामा हुए हैं उसमें कॉस्ट्यूम डिज़ाइनिंग में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं बताना चाहूँगा कि एक चीज़ ऐसी थी, जैसे एक ड्रामा चल रहा है और उसमें कोई सीन है जिसको हम दिखा नहीं सकते लोगों के सामने, तो उसको दिखाने के लिए एक नरेट करने वाला आदमी होता था या कुछ लोग होते थे जो पीछे से उन ड्रामा के दो सीन्स को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे और वो कहेंगे कि now this has this has been done and he goes to Italy and there he meets with this character on in the palace and they had this sort of conversation we are presenting you before, और तब जाके कन्वर्सेशन स्टार्ट होगा। तो दो सीन्स को मिलाने के लिए एक नरेशन करना पड़ता था पीछे से, और कुछ लोग ये किया करते थे। और जिस सीन को दिखाना बहुत इम्पॉसिबल होता था उसे बोल के बता देते थे ऑडियंस को कि this is the place and this is happening here, और इस तरीके से आगे बढ़ता था ड्रामा। यहाँ पर जिक्र करना ज़रूरी होगा कि मेल एक्टर्स को ही आज़ादी थी ड्रामा में भाग लेने की और लड़कियों का रोल भी लड़के ही निभाते थे। और इंग्लैंड में ये बहुत लंबा चला। अगर आपने एक बहुत फेमस हॉलीवुड मूवी देखी हो जिसमें हमने, जिस मूवी ने ऑस्कर अवार्ड भी जीते हैं, एकेडमी अवार्ड जीते हैं, और उस मूवी का नाम है शेक्सपियर इन लव।
तो उसमें देखेंगे कि सिक्स जो इसमें हीरोइन है वो एक्चुअली वहाँ आ जाती है मेन कैरेक्टर में, और लोगों को पता नहीं होता क्योंकि वो लड़के के डिस्गाइज में रहती है। लेकिन एक दिन अचानक जो है सीक्रेट ओपन हो जाता है और कितना ज़्यादा बवाल हो जाता है और लड़ाई छिड़ जाती है, क्योंकि उस समय लड़कियों का स्टेज में आना सख्त मनाही थी और ये रूल था। तो सारे लड़कियों के रोल लड़के ही किया करते थे और वो प्रोफेशनल होते थे। और आपको ये जान के भी आश्चर्य होगा कि इंग्लैंड में प्रथा तब तक चलती रही जब तक ऑगस्टन एज नहीं आई, सेवनटीन ना रिस्टोरेशन एज नहीं आई। रिस्टोरेशन जो कि 1660 से 1700 तक की एज है, वहाँ पर जब हम आते हैं तब जाके पहली बार लड़कियों का आगमन होता है स्टेज में। तो mid of the restoration age में तो 18वीं शताब्दी तक आप समझ लें कि इंग्लैंड में लड़कियाँ स्टेज पे नहीं आई थी, तो बिल्कुल भी मनाही थी यहाँ पर, कोई भी लड़की अलाउड नहीं थी स्टेज में आना। और दूसरी चीज़, अगर हम इतनी चीज़ों की बात करें, एलिजाबेथन ऑडियंस की बात ना करें तो फिर समझ में नहीं आएगा। एलिजाबेथन ऑडियंस जो लोग देखने आते थे वो बेसिकली बड़ी पैशनेट ऑडियंस थी और उनको बहुत सारी चीज़ों में, ड्रामा में क्या-क्या चीज़ें पसंद थी आपको जान के आश्चर्य होगा। उन्हें लड़ाई झगड़ा बहुत पसंद था ड्रामा के अंदर, उन्हें मार काट के सीन बहुत पसंद थे, उन्हें पहलवानी करना और लड़ाई करना, तलवारबाजी करना, किसी का कत्ल कर देना और बदला लेना, मर्डर के सीन, ये सब बहुत पसंद थे। और इस पसंद के चलते मैं आपको एक बड़े इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूँगा कि जब इंग्लैंड के अंदर रिवेंज ट्रेजेडी आई, यानी बदले वाले जो नाटक होते थे, जिनको यहाँ पर जो है सबसे पहले लाया गया सेनेका से, इटली के सेनेकन ट्रेजेडी से कॉपी किया गया और थॉमस किड लेके आया था जो हमारा यूनिवर्सिटी विट था। तो उस समय जो है सेनेकन ट्रेजेडी में तो क्या होता था, लोगों की सेंसिबिलिटी और मॉरल को जिंदा रखने के लिए इटली में मर्डर के और ब्लड शेड के सीन दिखाए नहीं जाते थे और वो कोई आवाज़ों के माध्यम से या छायाचित्रों के माध्यम से पेश कर देते थे। लेकिन इंग्लैंड की जनता इतनी पैशनेट कि वो कहती थी हमें ओपन खुले सीन चाहिए मर्डर के और जो है लड़ाई झगड़ा पूरा चाहिए। तो इसलिए इंग्लैंड का ड्रामा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इटली के ड्रामा से सेनेकन ट्रेजेडी से इस मामले में बिल्कुल अलग है, बिल्कुल ऑपोजिट है कि इंग्लैंड में मार काट और खून खराबा खुलेआम दिखाया जाता था, गुब्बारों के माध्यम से, कलर के गुब्बारे या लाल कपड़े के माध्यम से खून दिखाया जाता था और खुलेआम जो है रिवेंज ट्रेजेडी में मार काट होती थी, जबकि इटली में ऐसा नहीं होता था। इंग्लैंड के दर्शकों की वजह से ये यहाँ पर इंट्रोड्यूस करना पड़ा था। और एक और बहुत अच्छा फीचर था एलिजाबेथन एज के नाटकों का कि एक क्लाउन या जोकर को ज़रूर इंट्रोड्यूस किया गया इन नाटकों में, जो एक रिलीफ लाता था लोगों के लिए, हंसाता था, एंटरटेन करता था। उसका काम खाना पीना और किसी किंग के साथ जुड़े रहना होता था, जिसमें एक फेमस करेक्टर फॉलस्टॉफ है, जो शेक्सपियर ने खुद रोल किया था फॉलस्टॉफ का, और वो नाटक था हेनरी फोर्थ क्रॉनिकल प्ले। और हेनरी फोर्थ में जब शेक्सपियर ने किया और ये उसके डायलॉग से लोगों को बहुत हंसी आई, लोग उसके दीवाने हो गए फॉलस्टॉफ के, लेकिन हेनरी फिफ्थ में शेक्सपियर उसे लेके नहीं आया। तो एलिजाबेथ को बहुत गुस्सा आया क्योंकि वो नाटकों को खुद भी देखने आती थी और उन्होंने शेक्सपियर को आदेश किया कि एक नाटक लाओ और उसमें फॉलस्टॉफ को लेके आओ। तो फिर शेक्सपियर ने कुछ ही दिनों में एक नई नाटक की रचना की जिसका नाम था मैरी वाइव्स ऑफ विंडसर, और उसमें फॉलस्टॉफ को दोबारा लाया गया। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा आने वाला फैक्ट है कई परीक्षाओं में और बहुत जगह पूछा जाता है और अपनी समझ के लिए भी जानकारी होना ज़रूरी है। तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे एलिजाबेथन इंग्लैंड, वहाँ के दर्शक, वहाँ के नाटकों के स्ट्रक्चर और पैटर्न, कॉस्ट्यूम्स, लोगों की सोच और नाटकों का डेवलपमेंट, करेक्टर में मेल एंड फीमेल का रोल, ये सब इस सीरीज़ में आपको मैंने क्लियर किया। और जो अगली सीरीज़ आएगी उसमें हम शेक्सपियर की सीरीज़ के थोड़े बैकग्राउंड में जाएंगे, यानी कैसे शेक्सपियर के नाटक आए, क्या फोलियो हुआ करते थे, क्या क्वार्टो हुआ क्या करते थे, कैसे किताबें छपी उन नाटकों की, नाटक कैसे डॉक्यूमेंटेड हुए किताबों में, इस पे बात करेंगे। तो दोस्तों आशा है कि आप इस सीरीज़ का लुत्फ उठा रहे हैं and you are relishing the flavour of Indian English literature and you are also going through the books and the literature connected with it. So hope you guys are all enjoying. Thank you. Uh, we'll see you in the next series. Thank you.